एक बार की बात है, एक छोटी लाल मुर्गी थी, वो एक खेत में रहती थी और हर दिन बहुत मेहनत करती थी, वो मिट्टी को खोथती थी, केंचुए ढूंडती थी, एक जाडी में बैठती थी, छोटी लाल मुर्गी के तीन दोस्त थे, एक बिल्ली, एक कुत्ता और एक घोड़ा, लेकिन उसके ये दोस्त काम करना पसंद नहीं करते थे, बिल्ली धूप में आराम करना पसंद करती थी, कुत्ता थंडी चाया में सोता था, और घोड़ा तो पूरा दिन बस टीवी देखता रहता था, एक दिन छोटी लाल मुर्गी को रस्भरी की जाडी मिली, रस्भरी उसने खुशी से चिल्ला कर कहा, वाह, चलो रस्भरी का केक बनाते हैं, वो जल्दी से अपने दोस्तों को ये बताने गई, दोस्तों, देखो, वहाँ रस्भरी है, हम रस्भरी का केक बना सकते हैं, कुत्ते के मुंग में पानी आ गया और वो बोला, हाँ, बिल्ली ने अपने होन चाटे और वो बोली, जरूर, घोडे ने सिर हिलाया और बोला, बहुत बढ़िया विचार है, तो रस्भरी कौन तोड़ेगा, छोटी लाल मुर्गी ने पूछा, मैं नहीं, कुत्ते ने कहा, मैं व्यस्त हूँ, मैं तो नहीं, बिल्ली ने कहा, मुझे नीनदा रही है, मैं भी नहीं, घोडे ने कहा, मैं टीवी देख रहा हूँ, ठीक है, मैं खुद कर लूँगी, छोटी लाल मुर्गी ने फैसला किया, और उसने सारी रस्भरी खुद तोड़ ली, अब हमें आटा चीनी, दूद और मक्षन चाहिए, छोटी लाल मुर्गी ने कहा, तो दोस्तों, बताओ ये कौन लाएगा, मैं नहीं, कुद्टे ने कहा, मैं व्यस्त हूँ, मैं तो नहीं, बिल्ली ने कहा, मुझे नीनदा रही है, मैं भी नहीं, घोडे ने कहा, मैं टीवी देख रहा हू ठीक है, मैं खुद ले आउंगी, छोटी लाल मुर्गी ने कहा, उसने पेंट्री से आटा और चीनी निकाले, फ्रिज से मक्षन और दूद लिया, फिर उसने सब कुछ एक बड़े बरतन में मिला दिया, केक का बैटर कौन बनाएगा, उसने पूछा, मैं नहीं, कुद्टे मुर्गी ने कहा, मुझे नीनदा रही है, मैं भी नहीं, घोडे ने कहा, मैं टीवी देख रहा हूँ, ठीक है, मैं खुद कर लूँगी, छोटी लाल मुर्गी ने कहा, उसने केक का बैटर अच्छे से बनाया, फिर उसमें रसभरी डाली, बैटर को केक के साचे में डाला, और उसे ओवन में पकाने रख दिया, टिक टिक, टिक टिक, जल्द ही, रसोई में केक की स्वादिष्ट खुश्पू फैल गई, कुट्टे ने खुश्पू ली, बिल्ली ने खुश्पू ली, घोडे ने भी खुश्पू ली, फिर वे सब रसोई में दौडते हुए आए, चोटी लाल मुर्गी ने केक ओवन से निकाला, उसे प्लेट में रखा और उसकी आइसिंग कर दी, तो इस केक को खाने में कौन मदद करेगा? चोटी लाल मुर्गी ने पूछा, मैं कुटे ने कहा, मैं बिल्ली ने कहा, मैं घोडे ने कहा, नहीं, छोटी लाल मुर्गी ने कहा जब तुमने केक बनाने में मेरी कोई मदद नहीं की तो इसे खाने में भी नहीं करोगे उसने केक लिया और पूरा का पूरा केक अकेले ही खा गई